हेलो गाइस, तो अभी बिल्कुल भी प्लान नहीं था कि मैं वीडियो बनाऊंगा। मैंने सोचा था मॉर्निंग में बनाऊंगा classic physique division की प्री जजिंग का और mens physique का भी, बट कुछ ऐसा हुआ कि मुझे वीडियो बनाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत लग गई और आप लोगों को ये बताना, ये दिखाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो गया गाइस। ऐसी चीज़ मैंने कभी विटनेस नहीं करी है जब से मैं bodybuilding को फॉलो कर रहा हूँ। सो, यहाँ पे गाइस जब फर्स्ट कॉल आउट के लिए बुलाया गया, आप देख सकते हो Wesley Vissers in the corner, then Ramon Dino, then उसके बाद यहाँ पे आपको दिख रहे हैं होसे मैनुअल जिनको हमने प्रेडिक्ट करा था टॉप टेन के अंदर, Chris Bumstead, Breon Ansley, Michael Daboul, Urs Kalecinski और माइक सोमरफील्ड। माइक सोमरफील्ड इतने ज़्यादा इंप्रूव आए थे गाइस कि, कि प्री जजिंग के स्टार्टिंग होते ही गाइस इन्होंने माइक को बिल्कुल इनर सर्कल में ले आए, बिल्कुल क्रिस के बराबर में, और यहाँ पर इन्होंने ब्रियन को बिल्कुल बाहर कर दिया। उसके बाद गाइस उर्स को भी इन्होंने बिल्कुल मूव कर दिया और साथ में होसे मैनुअल को वहाँ से रिमूव करके उर्स और होसे मैनुअल को स्विच करा और उर्स भी अब आ गए थे बिल्कुल क्रिस बमस्टेड के बराबर में। उर्स डेफिनेटली गाइस बहुत ज़्यादा इंप्रूव थे, इनकी कंडीशन बहुत ज़्यादा थिन स्किन लाए थे, कंडीशन ऑन पॉइंट थी और मसल मास इनकी डेफिनेटली इस बार इंप्रूव लग रही थी। जो इस बार इन्होंने दिखाया नहीं था ना अपना पैकेज, वो इसी रीज़न से नहीं दिखाया था गाइस। उसके बाद जजेस ने एक चीज़ और करी कि जजेस ने माइकल डबूल को रिप्लेस करा और स्विच करा ramon dino से। यस गाइस, ramon dino अब बिल्कुल पहुंच गए थे होसे मैनुअल के पास में और अभी ऐसा लग रहा था कि प्री जजिंग स्टार्ट हुई है, कॉल आउट स्टार्ट हुआ है, तो काफ़ी बार ये स्विच करेंगे, वेस्ली विजर्स को भी अंडर लाएंगे और साथ में ramon dino को भी अंदर लाएंगे पास में क्रिस के, क्योंकि दोनों ही इंसेनली इंप्रूव थे गाइस। फिजिक बहुत ज़बरदस्त कंडीशन दोनों की लग रही थी। अभी तक बिल्कुल देखो क्लोजली इनकी फिजिक हम देख नहीं पाए थे, लेकिन दोनों ही बहुत अच्छे लग रहे थे। ऐसा नहीं लग रहा था कि ऐसा कुछ होगा, बट इन्होंने to our surprise guys posing यहाँ पर करवाई और जितनी पोजिंग करवाए थे माइक बहुत ज़्यादा इंप्रूव दिखाई दे रहे थे यहाँ पर, next to Ramon Dino, next to Jose Manuel, साथ में गाइस उर्स कैल्सिंस्की I think अपना बेस्ट पैकेज लेकर आए करियर का। इनकी बैक बहुत ही ज़्यादा इंप्रूव थी यहाँ पर। ये देखो वैक्यूम वगैरह किस तरह की कंडीशनिंग दिखा रही है, मतलब बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है नेक्स्ट टू सीबम। और यही चीज़ यहाँ पर माइक सोमरफील्ड भी दिखाते हुए दिखाई दी है, क्योंकि इनके लेग्स, इनकी कॉर्ड्स की सेपरेशन, मसल मास जो अपने लेग्स पे कैरी कर रहे थे, साथ में जो क्लासिक पोज हिट कर रहे थे, they were just incredible guys. हम जस्ट वेट कर रहे थे कि भाई राउंड्स हो रहे हैं, इस राउंड के बाद चलो ये मूवमेंट करेंगे, रमॉन को अंडर लाएंगे, वेस्ली विजर्स को अंडर लाएंगे, और ये दोनों भी यही चीज़ सोच रहे थे यहाँ पर। बट फिर क्या होता है, ये राउंड खत्म हो जाता है और जजेस क्या बोल देते हैं, जजेस बोल देते हैं सीबम को, उर्स कैल्सिंस्की को और साथ में माइक सोमरफील्ड को कि आप लोग बिहाइंड द कर्टन चले जाओ, आप लोग बैक स्टेज चले जाओ और ये आपके लिए खत्म हो गया है। यानी कि जितने बचे हैं गाइस इनमें सब डिसाइड होंगे, फोर्थ से लेके आगे की प्लेसिंग्स टॉप थ्री तक यहाँ तक डिसाइड हो गया था गाइस। जैसा कि हमने लास्ट ईयर देखा था एरिन बैंक्स के साथ में होता हुआ कि भाई वहां पर रायन टेरी और ब्रैंडन हेंड्रिक्सन से बोल दिया था कि आप लोग बैक स्टेज जा सकते हो, वही चीज़ यहाँ पे और जैसे ही ये चीज़ हुई गाइस, I mean मुझे समझ नहीं आया वेस्ली विजर्स क्या सोच रहे होंगे, ramon dino क्या सोच रहे होंगे, और आप रमॉन को देख सकते हो गाइस यहाँ पे he was having a panic attack kind of a thing, क्योंकि जिस तरह से इन्होंने स्वेटिंग स्टार्ट कर दिया, आप देखो इनका कलर चेंज होता हुआ चले जाएगा, ऐसा लग रहा है इनके ऊपर किसी ने पानी डाल दिया हो, पूरा बिल्कुल वॉश आउट होते हुए चले जाएंगे, इनका टैनिंग पूरी उतरती चली जाएगी। अभी देखो कैसे कैसे ये प्रोग्रेस करेगी, मतलब खुद को कंटेन करना इतना मुश्किल होगा। वर्स्ट केस सिनेरियो गाइस इन दोनों ने, ramon dino वेस्ली विजर्स ने, क्योंकि दोनों ही बहुत अच्छे पैकेज के साथ आए थे, ramon dino ने पूरे साल हार्डवर्क करा था गाइस, बहुत बड़ी बड़ी बातें बोली थी। वेस्ली विजर्स ने भी ऐसा ही करा था। आप देख रहे हो, देखो ramon dino कैसे यहाँ पर स्वेट कर रहे हैं मैन, पूरा कोट पूरा टैन उतरता जा रहा है। मतलब ऐसी चीज़ मैंने कभी विटनेस नहीं करी। It was like the amount of stress he was handling, इतना ज़्यादा स्ट्रेस ये हैंडल करेंगे इस टाइम पे, यहाँ पे खड़ा होना भी मुश्किल होगा। लेकिन जजेस जजेस पोजिंग करवाए जा रहे थे, ramon dino, Michael Daboul, Jose Manuel, Breon Ansley और वेस्ली विसर्स। वेस्ली को तो यहाँ पर मूव तक नहीं करा, जबकि he was super condition as well. I don't know man, I don't know किस तरह से जजिंग करी जा रही है। मैं ये नहीं बोलूँगा कि उर्स कैल्सिंस्की और माइक सोमरफील्ड यहाँ पर डिजर्व नहीं करते थे जहाँ पर वो प्लेस हो रहे हैं, but at the same time मैं ये बोलूँगा गाइस कि अगर वेस्ली के लेग्स में इनको इंप्रूवमेंट नहीं दिखी थी या फिर ramon dino उस तरह से इंप्रूव नहीं दिख रहे थे, तो क्यों अभी तक ये सेकंड हो इतना ऊपर प्लेस कर रहे थे, क्यों आर्नोल्ड क्लासिक में इस तरह से विक्ट्रीज मिली और किस तरह से ये ramon dino भी ऊपर प्लेस करते आ रहे थे? क्योंकि यहाँ पर टोटली इन लोगों को नेग्लेक्ट कर दिया गया है गाइस, बिल्कुल पूरी तरीके से। ramon dino को आप देखो किस तरीके से इनकी स्वेटिंग हो रही है और किस तरह से कोट पूरा उतरते जा रहा है। <laughs> I really did not witness anything like that. मुझे ऐसा लग रहा था कि बस जल्दी से इनको बैक स्टेज भेज दो, क्योंकि ये हैंडल करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता जा रहा था और लग रहा था कि भाई अभी कोई ना कोई ना ऐसी मूवमेंट ना हो जाए कि ये फेंट हो जाए। और ये होना गाइस बिल्कुल पॉसिबल था, बिकॉज ऐसा वर्स्ट केस सिनारियो इन दोनों ने ही ये सोचा होगा, वेस्ली विजर्स और ramon dino ने, कि हम टॉप थ्री आ जाएंगे। वर्स्ट केस सिनारियो, उससे नीचे खुद को आता हुआ देख ही नहीं रहे होंगे। लेकिन यहाँ तो कुछ ऐसा हो गया जो एक्सपेक्ट नहीं करा होगा गाइस। अब ये फोर्थ से लेके एट्थ प्लेस तक के लिए फाइट कर रहे हैं, यहाँ पर टॉप थ्री वाली बात तो है ही नहीं। देखो स्वेटिंग किस तरह से यहाँ ramon dino साफ कर रहे हैं, खुद को हैंडल कर रहे हैं, खुद को कंट्रोल कर रहे हैं। एनी वन देन गाइस यहाँ पर देखो रमॉन को और ज़्यादा स्विच कर दिया और ब्रियन को ये अंडर ले आए। I don't know किस तरह से इस चीज़ को एक्सप्लेन करा जाए। इनकी फिजिक के बारे में मैं क्या बोलूँ, इस बारे में मैं बाद में ही बात करूंगा, अभी मैंने पूरा डिटेल वीडियो नहीं बनाना इस बारे में। क्रिस बमस्टेड के बारे में भी बाद में बात करूंगा, सुबह मॉर्निंग में आएगा पूरा वीडियो गाइस कंप्लीट। लेकिन अभी मुझे आपको ये दिखाना जरूरी था। देखो वेस्ली विजर्स गाइस कहीं से भी लैग करते हुए नहीं दिख रहा है। लेग्स में देखो इनके, यस उसी तरह की मसल मास है जैसे मैंने आर्नोल्ड क्लासिक के टाइम पे देखी थी, और अगर यहाँ पे ये कम थी तो लास्ट ईयर इनको क्यों इतना अच्छा प्लेस करा गया, और साथ में आर्नोल्ड क्लासिक में भी। Even side poses guys, he is improved, condition वही है, फाइब्रस बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं। ramon dino के साथ भी वही सिनेरियो गाइस, इनके लेग्स देखो कितने मैसिव दिख रहे हैं। थोड़े से फ्लैट साइड पे ramon dino जरूर दिखाई दिए, यहाँ पर देखो लैट्स वगैरह इतने इंप्रूव नहीं कर सकते। मैंने आपको हमेशा से बताया कि वेट इनका काफ़ी वेट लिमिट को रीच कर चुका है, वहां पर ये और ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं कर सकते, वेट इंक्रीज नहीं कर सकते, मसल मास और ज़्यादा इंप्रूव नहीं कर सकते। But nonetheless guys he was looking so damn good. मतलब दोनों का आप कॉन्फिडेंस लेवल देख रहे थे यहाँ पर आने से पहले। वेस्ली विजर्स कितना ज़्यादा बोल रहे थे कि मैं सीबम को बीट कर दूंगा, सीबम को मैं बीट कर सकता हूँ, ramon dino अब मुझे कभी बीट नहीं कर पाएंगे। और साथ में ramon dino क्या बोलते हुए दिखाई दिया प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर, क्रिस बमस्टेड से बोल रहे थे कि मैंने तुमसे बोला था, मैंने तुमसे बोला था next year will be over, यानी इस साल आपका ओवर हो जाएगा। और जिस तरह से हर जगह पे अपनी फिजिक प्रेजेंट कर रहे थे ना, इनका कॉन्फिडेंस लेवल आसमान छू रहा था। और क्यों नहीं छुएगा गाइस, बिकॉज पूरे साल इन्होंने इस तरह से मेहनत करी। आई थिंक इससे ज़्यादा इन्होंने खुद को कभी पुश नहीं करा और इससे ज़्यादा गंदा रिवॉर्ड इनको कभी नहीं मिला। इन्होंने सपनों में भी नहीं सोचा होगा कि मेरी प्लेसिंग इतनी ज़्यादा गिर जाएगी, मैं टॉप थ्री के भी बाहर आऊँगा। ये खुद को सेकंड प्लेस के लिए प्रिपेयर कर रहे थे। इवन इनफैक्ट इनके माइंड में कहीं ना कहीं ये भी होगा कि मुझे सीबम को बीट करना है, लेकिन यहाँ जो हुआ man, how do you recover from this?
How do you recover from this मतलब किस तरह से आप रिकवर करोगे इस सिचुएशन से जब आपने ऐसा सोचा हो और आप टॉप थ्री के भी बाहर प्लेस करो अपना बेस्ट देने के बाद, अपना हंड्रेड परसेंट देने के बाद। यही सीन वेस्ली के साथ गाइस, पूरे साल एक मोमेंटम कैरी कर रहे थे, बहुत स्ट्रांग इनके बारे में बातें हो रही थी and he did not disappoint guys, he did not disappoint with the package. But जजेस I don't know, बहुत ज़्यादा डायनेमिक होता जा रहा है classic division भी, किस तरह से चूज कर रहे हैं, किस तरह से चेंजेस कर रहे हैं। मैं ये बोलूँगा ज़रूर उर्स कैंसिस की बहुत ज़्यादा इंप्रूव थे, उनकी बैक बहुत ज़्यादा इंप्रूव थी, आर्म्स में भी मसल मास थोड़ी इंप्रूव लग रही थी, लेकिन गाइस अब भी I really would not say कि वो ramon dino या वेस्ली विजर्स के लेवल पर थे। अभी भी उनको आर्म्स में और ज़्यादा साइज चाहिए। Plus Mike Sommerfeld he was looking smaller, लेकिन yes guys I think he was really really improved और इसीलिए उनको इस तरह से रिवॉर्ड करा गया। आई थिंक क्रिस बमस्टेड भी ये सोचे होंगे कि ये हुआ क्या है, ऐसे तो बिल्कुल एक्सपेक्ट करा ही नहीं गया था जो हो गया इस वक्त। और ऑनेस्टली I think ramon dino से ऊपर प्लेस कर रहे हैं, यहाँ पर वेस्ली विजर्स भी टॉप सिक्स का पार्ट होपफुली बन जाएंगे, बट ऐसा होता हुआ हम कुछ नहीं बोल सकते गाइस। डिटेल में वीडियो मॉर्निंग में आएगा, अभी मैं आपको सिर्फ यही बताना चाहूँगा Chris totally dominated the package he brought. कोई उससे कैसे फाइट करेगा, कोई आसपास भी नहीं हो सकता गाइस। इतनी ज़बरदस्त फिजिक, इतना ज़बरदस्त पैकेज लेकर आए और सच में जैसे कियॉन पियर्सन ने डोमिनेट करा है ना, वैसे यहाँ पे क्रिस डोमिनेट कर रहे हैं। और जो भी बोल रहा था ना कि क्रिस वीक है या फिर इस साल इतना अच्छा पैकेज लाते हुए नहीं लग रहा है या फिर बेस्ट नहीं आ सकता, बेस्ट आ चुका है, भाई क्रिस का बेस्ट अब आप देख रहे हो स्टेज पर किस तरह की कंडीशन लाएं, किस तरह की मसल मास लाएं। लेग्स देखो इनके मैसिव लग रहे हैं open division वाले, एंड प्रपोर्शंस इनक्रेडिबल गाइस, मतलब कंडीशन बहुत ही सुपीरियर है। ऐसा लग रहा है हैनी रैम्बोर्ड ने सारी मेहनत क्रिस के ऊपर कर दी है। वैसे चलो कल डिटेल में बात करेंगे, अब इस बारे में और बात नहीं करते, रात बहुत हो गई है, जल्दी से वीडियो अपलोड कर देता हूँ आप लोगों के लिए। बाकी I really hope guys video आपको पसंद आया होगा, पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, कमेंट सेक्शन में जरूर बताओ कि वीडियो आपको कैसा लगा और ramon dino के बारे में स्पेशली आपको कैसा लगा गाइस। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू, बाय बाय।